भाई नमस्कार है सभी लोगों को, सभी भाइयों को एवं सभी बहनों को, एवं दुनिया में सुन रहे मुझे इस वीडियो में, दुनिया में से कहीं से भी सुन रहे लोग मुझे इस वीडियो में आप सभी लोगों का एवं देख रहे सभी लोगों का स्वागत करता हूं मैं इस वीडियो में। दोस्तों आप सभी को बता दूं, भारत देश, ये वीडियो इंडियंस, india के लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा खास रहेगा। आपको बता दूं, india कंट्री, भारत देश के यूनियन टेरिटरियों में से एक यूटी आपका जो Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli नाम का एक यूनियन टेरिटरी जगह है india में। यहाँ पर एक recruitment रिलीज़ हुआ है भाई आप सभी के लिए, जो कि काफ़ी अपडेट बड़ा रहेगा आप सभी के लिए। इसी वजह से ये वीडियो लाया गया आपके लिए, आपको बताने के लिए, जिसके बारे में जो भी कुछ है वो सारा कुछ notification से जुड़े हुए सारे अपडेट इस जॉब के लिए जो भी आए हैं वो आपको इस ही वीडियो में पता लगेंगे। तो आप सभी लोग ध्यान से सुने सारी जानकारियाँ जो भी आपको बताई जा रही हैं। आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पर भारत देश के union territory of Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu नाम के जगह पर, यानी कि आप जैसा कि जानते हो आपके भारत देश india कंट्री में आज के समय पर अलग-अलग जितनी भी यूनियन टेरिटरीज़ हैं उनमें से एक यूनियन टेरिटरी है Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu. ये जगह है दोस्तों, इधर जो अलग-अलग schools हैं, यहाँ पर जो schools हैं जहाँ पर लोगों को पढ़ाया जा रहा है schools के अंदर फर्स्ट टू ट्वेल्थ क्लासेस के लिए स्पेशली मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर एक recruitment रिलीज़ हुआ है, मतलब आप सभी के लिए एक वैकेंसी आई है, notification आया है, जॉब आई है, ठीक है। अब ये जॉब सारी गवर्नमेंट्स होंगे या नहीं उसके बारे में मैं आपको बता दूंगा। हालांकि गवर्नमेंट्स द्वारा इस notification को डाला गया है। आप जैसा कि जानते हैं भारत देश में जितने भी यूनियन टेरिटरीज हैं वो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं। बेसिकली वो जगहें वो होती हैं जहाँ पर रूलिंग बॉडी जो होती है वो गवर्नमेंट ऑफ india होती है या यूनियन गवर्नमेंट होती है, मतलब कि उनकी कोई अलग से गवर्नमेंट उन जगहों पे नहीं होती। ये चीज़ आप, आप लोग अगर india के हो तो इतना तो आप जानते ही होगे। जो लोग नहीं जानते मैं उनको बता दूं, india कंट्री में आज के समय पर जितने भी यूनियन टेरिटरीज़ हैं बेसिकली वो नाम ही है उनका यूनियन टेरिटरीज़, मतलब ये है कि वो केंद्र शासित प्रदेश है। ये सब बताने का मेरे को इसलिए इम्पोर्टेंट है आप सभी के लिए क्योंकि आपको पहले जब मैं वैकेंसी बता रहा हूँ उससे पहले मैं जगह के बारे में आपको क्लियर करता इसीलिए चल रहा हूँ, आपको समझ रहे कि आप लोग जहाँ वैकेंसी लेने जाओगे इस जॉब को करने तो आपको पहले से ही सारी जानकारियाँ क्लियर होनी चाहिए। आपको बता दूँ यहाँ पर प्राइमरी यानी PRT से लेकर, आप अगर PRT से लेकर देखते हो schools के अंदर PGT यानी एक से लेकर बारह तक जितने भी क्लासेस हैं उसके रिगार्डिंग अगर आप जानना चाह रहे हो, आपको बता दूं ये आपका PRT यहाँ से शुरू हो जाता है और PGT यहाँ तक जा रहा होता है, ठीक है, बारहवीं ट्वेल्थ तक, ठीक है। तो आपको बता दूं इसके लिए एक recruitment आया है और कहा गया है, इस जगह पर कहा गया है कि हमें 317 लोगों को रिक्रूट करके जॉब देनी है। 317 लोगों को यहाँ से जॉब मिल रही है, जिसमें PRT भी है, TGT भी है, PGT भी है और अपर प्राइमरी लेवल्स के टीचर्स भी हैं। मतलब बेसिकली यहाँ पर फर्स्ट टू ट्वेल्थ क्लास सभी के रिक्रूटमेंट्स कर रहे हैं स्कूल के अंदर। 317 लोगों को यहाँ से जॉब दे रहे हैं। सारा कुछ notification में दिया गया है, दोनों के अलग अलग notification आए हैं। मैं आपको सारी जानकारी इस वीडियो में क्लियर कर देता हूँ, जिससे कि आपको सारा कुछ समझ रहे। आपको बता दूं, आप लोग india से मुझे सुन रहे हो, काफ़ी अच्छी बात है, आप सभी के लिए जानकारी खास है। आप अगर झारखंड, मेघालय, मणिपुर, केरला, कर्नाटका, असम, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, तेलंगाना या फिर कोई भी ऐसी जगह india में है और आप लोग मुझे अगर वहाँ से सुन रहे हैं तो आपके लिए वीडियो तो खास रहेगा ही, क्योंकि ये वैकेंसी आपको आगे notification डिस्कस करते हुए मैं आपको ये चीज़ें क्लियर करूंगा कि आप लोगों के लिए ये वैकेंसी है या नहीं, ये चीज़ मैं आगे आपको क्लियर करूंगा। लेकिन जो भी लोग आप देखोगे, जैसा कि ये केंद्र शासित प्रदेश है तो इसमें all india लोग एलिजिबल होने ही चाहिए। अब देखते हैं नोटिस में इन लोगों ने क्या डाला है, क्या all india लोगों को एलिजिबल रखा है या नहीं, या सिर्फ यूनियन टेरिटरी जो है ये इधर के लोगों को ही एलिजिबल रखा है। हालांकि इसमें all india लोग एलिजिबल होने ही चाहिए। अगर ये यूनियन टेरिटरी है, ये जगह अगर ये केंद्र शासित प्रदेश है तो इसमें लोग एलिजिबल जो है वो all india होने चाहिए। लेकिन नोटिस में क्या है मैं आपको अभी क्लियर करूंगा, आप लोग एंड तक देखना सारी जानकारियां। अगर बात करें eligibility क्या है फॉर्म पर Apply करने की, Qualification क्या है, एज लिमिट क्या है, फॉर्म की डेट्स क्या है, फॉर्म का Fees क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा और ये वैकेंसी कैसे मिलेंगी और Salary क्या रहेगी और Benefit क्या क्या होंगे लोगों को फॉर्म भरने के, सारा कुछ एक ए टू जेड मैं आपको क्लियर करूंगा इस वीडियो में। आप लोग एंड तक जरूर देखना, आप सभी को क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और जो लोग दूसरे जगहों से सुन रहे हैं india को छोड़कर, तो आप लोग इंडियंस को शेयर कर दें जानकारी, क्योंकि उनके लिए खास है, ठीक है भाई। और रही बात इस जॉब से जुड़ा हुआ जो भी लिंक रहेगा Apply करने का हो या notification हो, Website हो या कोई सा भी ऐसा लिंक जो इस जॉब से जो है लिंक रखता है, वो मैं सारे वीडियो के नीचे प्रोवाइड करा दिए हैं, आप एक बार देख लो। ये आपका ऑफिशियल Website है, UT means union territory of Dadra and Nagar Haveli, ये जगह है, एंड दमन एंड दीव, ठीक है।
हाँ, ये पूरा का पूरा एक ही यूनियन टेरिटरी है, अब एक ही है। आप पहले का आप हिस्ट्री एक बार उठाकर देख लेना, फिर कभी इसको डिस्कस कर लेंगे। अभी आप ये समझो कि ये यूनियन टेरिटरी है, बेसिकली ये जगह केंद्र शासित जगहों में आती है, ठीक है। 317 वैकेंसीज यहाँ पर दी गई हैं, यानी कि ये गवर्नमेंट ऑफिशियल Website है, आप ये चीज़ तो देख के मान सकते हो। आप देख रहे हो ये जगह भी दिखाई जा रही है, इस जगह पे क्या कुछ है, ये जगह पूरा दिखा रहे हैं, इधर की ये जगह कैसी दिखती है, यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं, आप सारा कुछ यहाँ से देख सकते हो, ठीक है भाई। हाँ, तो ये सब है। ये आप लेटेस्ट न्यूज़ और ये recruitment वाले सेक्शन पे क्लिक करके व्यू ऑल पर आप आ जाना, आपको notification यहाँ पे दिखेगा। मैं आपको पहले तो दोनों ही notification आपको दिखा दूँ लोगों को क्लियर करने के लिए। तो एक बार आप यहाँ देखो, ये देखिए, ये वाला notification आप देखोगे, कह रहे हैं पोस्ट ग्रेजुएट PGT और TGT का notification ये है, ठीक है। ट्वेल्थ ऑफ जनवरी आज से फॉर्म चालू हुआ है, फर्स्ट ऑफ फरवरी क्लोज हो जाएगा। और PRT वालों के लिए और अपर प्राइमरी वाले टीचर्स के लिए ये 9 तारीख से फॉर्म चालू हो गए हैं और ये उन्नीस उनतीस जनवरी को फॉर्म क्लोज है। यानी इन्होंने टोटल टोटल अगर बात करें तो थ्री वीक का समय दिया है हर तरह के फॉर्म पे, यानी कि 21 दिन का समय दिया है इन्होंने फॉर्म भरने के लिए। 21 दिन में जो भी लोग फॉर्म भर लेते हैं सक्सेसफुली Apply करके, वो लोग जो है इस वैकेंसी में आगे बढ़ सकते हैं। सभी को ऑनलाइन फॉर्म भरना है भाइयों बहनों, जितने भी लोग सुन रहे हो ऑनलाइन फॉर्म भरना, ठीक है भाई। चलिए, हाँ, किसी में भी इसमें ऑफलाइन मोड नहीं है। यूटी एडमिनिस्ट्रेशन जो यहाँ के हैं उन्होंने इस चीज़ को डाला है, इस notification को। ये छः तारीख को notification प्रिपेयर हो गया था, सिक्स ऑफ जनवरी को, ठीक है। ये पहला ही notification है recruitment के लिए। आप देखोगे पहला notification आपका इस ईयर का है और इसमें आप देखोगे ये लिखा हुआ है नगर हवेली एंड दमन एंड दीव, वही सेम चीज़ें इनवाइट कर रहा है, ऑनलाइन भर दो फॉर्म जो भी लोग एलिजिबल हैं इन पोस्टों पर। PRT की बात करूंगा पहले मैं, प्राइमरी और अपर प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए, schools है बेसिकली, आप जानते ही हो कि इनको schools में पढ़ाना हो। ग्रुप बी है, नॉन गैजेटेड पोस्ट है, मतलब कोई ऐसा नहीं है कि आपका स्टैम्प कहीं माना मांग वैलिड रहेगा कि आप अगर कहीं गैजेटेड ऑफिसर या पोस्ट नहीं है कि आप लोग कहीं स्टैम्प लगाओगे और वो चीज़ चलेंगी जगह जगह, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब ये पोस्ट ना तो गैजेटेड है ना ही कोई मिनिस्ट्री के अंदर पोस्ट है, ये मिनिस्ट्रियल भी नहीं है, ठीक है। ये schools के अंदर है, इस जगह के schools के अंदर ये पोस्ट है प्राइमरी टीचर्स की, यानी PRT और अपर प्राइमरी यानी यूपीआरटी, इन तरह की पोस्टें हैं। पे बैंड सेकंड है भाई, ये भाइयों ये लोग आप सुन लो, पे बैंड सेकंड इन्होंने बताया है। ये नौ हज़ार तीन सौ रुपये से लेकर चौंतीस हज़ार आठ तक, आठ सौ आठ सौ तक का आपको Salary देंगे, प्लस चार हज़ार दो सौ रुपये हर महीने ये आपको देंगे, ठीक है। As per sixth C P C, sixth C P C मतलब कि ये है आप यहाँ पर एक जो है ये S level six as per seventh CPC. अब मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ दोस्तों, ये सेवन्थ सीपीसी क्या है? ये सेवन्थ सीपीसी एक ग्रेड डिसाइड करे हैं लोगों को किन किन जगहों पे लोग क्या क्या काम करेंगे, तो सरकार बताएगी कि वो किस तरीके से ये सीपीसी डिसाइड होते हैं। बेसिकली आप जान लो, सीपीसी बेसिकली ये रहता है कि आपको किस तरीके की सैलरी मिलेगी किस ग्रेड पर, वो चीज़ें बताई जा रही हैं। तो सेवन्थ सीपीसी का सैलरी है, आप देख लो सैलरी इन्होंने बताया है thirty four thousand eight hundred, ये मैक्सिमम है। आप अगर देखोगे तो ये नौ हज़ार ये मान लो अपने और चार हज़ार ये, तो आप ये मान के चलो पंद्रह से बीस हज़ार रुपये आपको PRT के पोस्ट पर सैलरी के तौर पर हर महीने मिलेंगे ही मिलेंगे, इतना तो कंफर्म है। पंद्रह से बीस हज़ार, बीस हज़ार आप मान सकते हो, ठीक है। हाँ, यही मान के चलना, ये मत मानना जो मैक्सिमम दिया हुआ है, मैक्सिमम रेंज वो बढ़ बढ़ के पहुंचती है, ठीक है। वो लोग आपको कह देंगे कि भाई हमने तो ये रेंज में मैक्सिमम में डाला है, आप इसी को सैलरी क्यों मान रहे हो, ठीक है। वैकेंसी बता दूं 112 दी है इन्होंने PRT, और इसमें अपर प्राइमरी में 112 वैकेंसी दी है, ठीक है। मैं वैकेंसियों का ब्रेकअप अभी आपको बताऊंगा। एक बार आप ये समझो, वन हंड्रेड ट्वेल्व में से 58 लोग यूआर कैटेगरी से लेंगे, जिसमें ये लोग तीन फिजिकली हैंडीकैप्ड को भी लेंगे, अनुसूचित जाति से 16 लोगों को लेंगे, अनुसूचित जनजाति से 8 को लेंगे, ओबीसी से 30 लोगों को लेंगे, ठीक है। और ये कह रहे हैं कि Qualification यही है। यहाँ पर देखोगे आप तो फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास को पढ़ाने के लिए आपका जो है बारहवीं क्लास पास होना चाहिए पचास परसेंट के साथ, और दो साल का आपका डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन मतलब डी एल एड होता है, ये आपका करा हुआ हो, ठीक है। या फिर आपने बारहवीं क्लास पास करी है पैंतालीस परसेंट मार्क्स के साथ, ठीक है, और आपने दो साल का डिप्लोमा डी एल एड करा है, या फिर उसका जो भी नाम है आपने करा है विद the N C T E से रेगुलेशन 2002 के हिसाब से, तो भी एक्सेप्ट कर लेंगे। या फिर आपने जो है सीनियर सेकेंडरी यानी बारहवीं क्लास पचास परसेंट के साथ पास किया और आपने चार साल का बी एल एड कर लिया बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन, तो भी एक्सेप्ट करेंगे। हालांकि मैं आपको बता दूं अब बी एड एक्सेप्ट नहीं होता फर्स्टली आपके प्राइमरी यानी पी आर टीज़ के लिए, ठीक है। तो आप लोग अगर सिर्फ बी एड करे हुए हो तो आप लोग यहाँ पर एलिजिबल नहीं हो। आपको एक और चीज़ बता दूँ, आप अगर बारहवीं का क्लास क्लास पास हो पचास परसेंट प्लस मार्क्स के साथ और यहाँ पर दो साल का अपना डिप्लोमा करा है एजुकेशन में, यानी यानी डिप्लोमा इन एजुकेशन जिन लोगों ने करा है वो लोग Apply कर सकते हैं। इनमें से कोई भी एक चीज़ हो और साथ में आप लोग टेट के एग्जाम में पास हो conducted by the appropriate government in accordance with the, ठीक है, इन्होंने बोला आप टेट एग्जाम पास होने चाहिए, ठीक है भाई। PRT में Apply करने के लिए टेट का पेपर वन पास होना जरूरी है। अब यहाँ पर क्या है कि आप सी टेट भी लगा सकते हो क्योंकि ये यूनियन टेरिटरी है, प्लस ये आप यहाँ पर जो है स्टेट का टेट भी लगा सकते हो। बेसिकली इन्होंने सिर्फ टेट लिखा है। जो भी N C T, N C T यानी national council of teacher education जो है, उन्होंने जो भी अपने रूल्स दिए हैं उसके अकॉर्डिंग अगर आपका टेट स्टेट वाला भी एक्सेप्ट होता है यहाँ पर तो आप वो भी लगा सकते हो, ठीक है।
और इन्होंने बोला है अगर आप सिक्स टू एट क्लास जो अपर प्राइमरी क्लासेस को पढ़ाओगे आप, तो उनके लिए ये हो जाएगा कि आप B A B S C B com pass हो, इनमें से कोई भी एक कोर्स, बी ए हो या बी सी बी एस सी हो, बी कॉम हो, कोई भी एक चीज़, प्लस दो साल आपने diploma in L D L Ed करा हुआ हो, ठीक है, या फिर आप B A B com B S C pass हो पचास परसेंट मार्क्स के साथ, और एक आपने bachelor in education B Ed करा हुआ हो तो भी आप, क्योंकि अपर प्राइमरी में ये लोग बी एड एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन ये PRT यानी एक से पाँच के लिए बी एड एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि इन्होंने अब रूल कर दिया। अब ये all india रूल यही चला रहे हैं कि बी एड एक्सेप्ट नहीं है। हालांकि पहले ये खुद ही बनाते हैं फिर खुद ही उनको हटाते हैं, मुझे नहीं पता इसमें क्या सीन चल रहे हैं, लेकिन आप देखोगे कि बी एड अब नहीं माना जाता PRT के लिए, हालांकि यही कुछ समय तक पहले बी एड को एक्सेप्ट करा जा रहा था। अब जो भी कुछ है आप लोगों के सामने अभी का सिचुएशन यही है कि बी एड सिर्फ फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास को छोड़ के बाकी क्लासों के लिए लिया जाएगा, ठीक है। तो सिक्स टू एट वाले लोग सभी यह सारे पॉइंट रीड कर लो। इनमें से आप देखिए, याद रखिएगा कोई भी एक Qualification फुलफिल करनी है ये और वाले ऑप्शंस में, ठीक है। और फिर उसके बाद ये चीज़ें रहेंगी। और ये जो सेकंड बी है यानी बी पॉइंट जो है आपका टेट एग्जाम पास होना चाहिए अगर आपको अपर प्राइमरी को पढ़ाना है, लेकिन वो टेट एग्जाम का पेपर सेकंड पास हो, ठीक है। जैसे आपने सी टेट कराया तो पेपर सेकंड पास हो, सी टेट तो एक्सेप्ट होगा ही यहाँ पर क्योंकि यूनियन टेरिटरी है। हालांकि राज्यों का अगर टेट है तो उसके वो उसके लिए आपको एन सी टी ई के बारे के जो पॉइंट है वो आपको रीड एक बार करने पड़ेंगे, ठीक है भाई। मैं आपको वैकेंसी जैसे मैंने बताया 112 इन्होंने दी है, उसमें से आप देखोगे अगर आप फर्स्ट टू फिफ्थ को पढ़ाने जाते हो तो 58 वैकेंसीज हैं, जिसमें से यूआर की 31 है, ओबीसी की 15 है। इसी तरीके से आप अगर अपर प्राइमरी को पढ़ाओगे तो यानी कि वहाँ पर आपको साइंस सब्जेक्ट के लिए ले रहे हैं, साइंस या मैथ्स की वैकेंसी इन्होंने 31 दी है। मतलब schools के अंदर सिर्फ इकतीस लोगों की ज़रूरत है। आप देख रहे हो कितने कम लोग ले रहे हैं, उसमें से भी आप देखोगे साइंस और मैथ्स और इस तरीके से रहेगा। लैंग्वेज का आप देखोगे तो लैंग्वेज जो भी लैंग्वेज सब्जेक्ट होता है, आप जैसे कि जानते ही हो, हिंदी एक लैंग्वेज सब्जेक्ट हो गया, इंग्लिश एक लैंग्वेज सब्जेक्ट हो गया। सिक्स टू एट में जो भी ये लोग लैंग्वेज सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं वहाँ पे schools में, वहाँ पर ये बारह लोगों को रिक्रूट करेंगे। सोशल स्टडीज़ के लिए कह रहे हैं कि ग्यारह लोगों को हम लेंगे, टोटल इस तरीके से एक सौ बारह हो गए, ठीक है। टोटल एक सौ बारह इस तरीके से हो गए। अभी डिसेबल्ड वाले जितने भाई बहन हो एक बार अपना यहाँ से रीड कर लेना सारे पॉइंट जो भी आपके डिसेबल्ड वाले दिए हुए हैं। Apply करने का सिंपल प्रोसेस है, आप नाइन्थ ऑफ जनवरी से फॉर्म चालू है, उनतीस जनवरी लास्ट है, ठीक है। तो इसको आप Apply कर लेना। और Apply करने का प्रोसेस मैं अभी आपको थोड़ा सा दिखाऊंगा आगे क्या रहेगा। ये आपके जो एसएसबी के जॉइंट सेक्रेटरी है ना इस जगह के, उन्होंने इसको जो है नोटिफाई को रिलीज़ करा है। बेसिकली इन्होंने ही इस नोटिस को दिया है आप सभी के सामने। टू कोर्ट ऑर्डर डेटेड, ठीक है भाई। इन्होंने क्या बोला है, देखिए अब ये वैकेंसीज भरेंगे कैसे, ये वैकेंसी से ये लोगों को रिक्रूट कैसे करेंगे वो मैं आपको बता दूं।
Conduct written test by list dated, ठीक है, द एडवर्टाइजमेंट, इन्होंने कुछ पॉइंट लिखे हैं वो आपको एक बार बता दूं। देखिए, जो कैंडिडेट हुए applied and were eligible against, जिस भी पे भी Apply कर रहे हैं कैंडिडेट और एलिजिबल है, in case they apply against this advertisement also, however they need to apply afresh as well। मतलब जो लोगों ने पहले कभी भी इनके द्वारा recruitment के लिए फॉर्म भरे हैं, जो इस जगह के लिए इन schools में फॉर्म भरे थे और वो लोग अभी भी recruitment के लिए भर रहे हैं, तो एक फ्रेश फॉर्म भरें, ये लोग कह रहे हैं। और एक चीज़ और आपको बता दूं, डिटेल्ड Qualification जो आपकी रहेगी वो मैंने आपको बता दी है। और यहाँ पर याद रखिएगा, प्राइमरी टीचर्स, टीचर्स के लिए इन्होंने ऊपर नहीं लिखा था, लेकिन बाद में इस चीज़ को लिख दिया। PRT के लिए टेट वन, टेट का पेपर वन पास चाहिए, अपर प्राइमरी के लिए टेट का पेपर टू। अभी टेट में इन्होंने डायरेक्ट बोला नहीं, सी टेट नहीं बोला, स्टेट टेट भी नहीं बोला, इन्होंने डायरेक्ट टेट बोल दिया इन रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट। याद रखिएगा, ऐसे नहीं है कि सिर्फ टेट पास कर लिया कोई भी पेपर, जिस सब्जेक्ट में फॉर्म भर रहे हो, ठीक है भाई, जिस सब्जेक्ट के लिए आप भर रहे हो फॉर्म। इन केस मान के चले कैंडिडेट अप्लाइज फॉर, Apply कर रहा है वो up, U P R T teachers के लिए, मैथ साइंस या इन सब्जेक्ट के लिए, तो एप्लीकेंट शुड भी वो बीएससी करा हुआ हो इनमें से किसी में भी, ठीक है। तो ये इन्होंने Qualification रखा है, बीएससी हो, बीए हो, बीकॉम हो, तो वो एक कंडीशन आपके लिए रखी है। और कह रहे हैं ऑनलाइन रिटर्न एग्जाम जो है इन पोस्ट के लिए आपका जो है will be conducted Hindi, English, Hindi और गुजराती में कराएंगे। अब इन्होंने गुजराती क्यों दिया, जैसा कि आप जानते हो दादरा एंड नगर हवेली और दमन एंड दीव जो जगह है वो महाराष्ट्र राज्य और गुजरात राज्य के पास में ये जगह है। बेसिकली india के इन दोनों राज्य के आसपास ये जगह है, तो इसीलिए इन्होंने कहा है कि गुजराती लैंग्वेज में क्वेश्चन पेपर दे देंगे क्योंकि वहाँ के लोगों को समझ आ जाएगी, और दूसरा इंग्लिश में दे देंगे। इंग्लिश में क्यों देंगे, क्योंकि इंग्लिश तो भाई सभी को चाहिए ही चाहिए, कि ज़रूरी थोड़ी है कि सबको गुजराती आए या नहीं भी आए तो इंग्लिश में कर ले वो लोग, तो इस वजह से इंग्लिश गुजराती दोनों में दिया है। Candidate can choose any of the, कोई भी एक मीडियम आप चूज़ कर लेना, इंग्लिश गुजराती, जिसमें भी आपको अच्छा लगे, ठीक है। ठीक है भाई, ये चीज़ क्लियर हो रही होंगी। दो लैंग्वेज में क्वेश्चन पेपर मिलेगा, एक आपका इसमें एग्जाम होगा यानी ऑनलाइन रिटर्न एग्जाम होगा, मतलब ये कंप्यूटर पर एग्जाम होंगे सारे। और ऑनलाइन एप्लीकेशन सक्सेसफुली आपको भर देनी है इस Website पर जाकर, जैसा कि मैंने आपको बताया। और मेरिट लिस्ट जो बनेगी आपकी इसी एग्ज़ाम के बेस पर बनेगी कि कौन लोग सिलेक्ट हो रहे हैं, किनको jobs बेसिकली मिल रही है। और एग्ज़ाम सेंटर कि आपको कौन से सेंटर पर जाके एग्ज़ाम देना है वो आप फॉर्म में बता सकते हो, और यही एग्ज़ाम का सेंटर जो आप फॉर्म में दे रहे हो यही फाइनल माना जाएगा। और मेरिट लिस्ट जो बनेगी वो इस तरीके से बनेगी, आपका हंड्रेड मार्क्स का जो है एक रिटर्न एग्जाम करा रहे हैं ये, नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ रख रहे हैं जीरो पॉइंट टू फाइव की, अगर आप गलत आंसर करते हो तो काट लेंगे। और ये थर्टी थ्री परसेंट यानी जो लोग भी चौंतीस या पैंतीस प्लस मार्क्स ला रहे हैं हंड्रेड में से, वही लोग अपने आप को पास मान सकते हैं, वही लोग ये देखेंगे कि वो लोग अपने आप को मेरिट लिस्ट में देख पाएंगे, ठीक है। जो भी कैंडिडेट का Qualification eligibility है वो लास्ट डेट यानी ट्वेंटी नाइन ऑफ जनवरी 2024 के पहले पहले का होना चाहिए, ठीक है भाई। हाँ, मान लीजिए जो अपीयर है अभी मान लीजिए फाइनल ईयर में अपने बैठे हुए हैं किसी Qualification वाइज, तो वो लोग फॉर्म ना भरें क्योंकि वो लोग एलिजिबल नहीं है। अभी जैसे आप लोग वहाँ एग्जाम सेंटर पर जाओगे, ठीक है, तो वो लोग के लिए कुछ कंडीशन है कि आप लोगों को कौन कौन से प्रोसेस फॉलो करने हैं, कौन कौन से रूल्स रेगुलेशन फॉलो करने हैं, उसके लिए ये सब देख लेना। इन्होंने बताया है पेनल्टी हो सकता है आपके ऊपर, तो उसके लिए आप देख लेना। एग्जाम सेंटर पर सीसीटीवीज रहेंगे सारे, जो एक कैमरा से रहेंगे वो देखेंगे कि हाँ भाई ये कैंडिडेट चीटिंग कर रहा है या कुछ कर रहा है, तो वो सब चीज़ें वहाँ रहेंगी, ठीक है। हाँ, अब देखिए, अब अगर आप, मैं एक चीज़ और आपको कर दूं क्लियर, आप अगर किसी भी रिजर्वेशन कैटेगरी में हो आपको Benefit मिलेगा ही, क्योंकि ये यूनियन टेरिटरी, इसका मतलब ये है दूसरे राज्य लोगों को भी रिजर्व Benefit मिलेंगे। अब लेकिन ये जानना आप लोगों के ज़रूरी है कि all india लोग फॉर्म भर सकते हैं नहीं, मैं अभी आपको क्लियर कर दूंगा। इन्होंने Syllabus का कहा है, हर पोस्ट का Syllabus जो हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा वो आपको कह रहे हैं will be published, ये अभी ये डाल देंगे इसी Website पे, तब आप इसका Syllabus देख लेना, ठीक है। अभी आपका जनवरी तक तो एंड तक आप फॉर्म भर लो, जन फेबररी मिड तक आप इसमें Syllabus देख लो और फेबररी एंड तक आप इसमें एग्जाम दे सकते हो इसमें, ठीक है। फॉर्म का Fees हंड्रेड रुपीज़ लेंगे ये, और नॉन रिफंडेबल है। अगर आप एस सी एस टी हो तो फॉर्म का Fees नहीं लेंगे, एक्स सर्विस मैन हो तो भी ये आपसे सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ लेंगे। तो हर तरीके से इन्होंने Fees बताया हुआ है, ठीक है। देखिए अब एक चीज़ और बता दूं, आप इस एग्ज़ाम सेंटर पर जाते हो, इसमें आपको आने जाने का खर्चा नहीं मिलेगा आप लोगों को यहाँ पर इसमें अपीयर होने के लिए, इस एग्ज़ाम के लिए आप खुद के बिहाफ पर जाना, अपने खुद के एक्सपेंसेस के बिहाफ पर आप खुद का खर्चा करते हुए यहाँ जाओगे इस एग्ज़ाम को देने। ये चीज़ लोगों को क्लियर हो गई होगी। ये आपका PRT recruitment था, इसमें वैकेंसी कम है। आप देखोगे TGT और पी PGT में वैकेंसी ज़्यादा है, इनमें तो सिर्फ एक, एक सौ बारह वैकेंसीज हैं तीन सौ सत्रह में से, ठीक है। बाकी वैकेंसी सारे ये PGT और TGT से भर रहे हैं, ठीक है, अपने schools के अंदर, अपने जगह के वहाँ पर schools में। तो इस तरीके से आप ये सारी चीज़ें देख रहे हो। ये नोटिस पी PRT वालों के लिए था और यूपीआरटी वालों के लिए था, ठीक है। एक से छः क्लास के लिए, आठ क्लास के लिए था, आप ये समझ लो सिंपल सिंपल। अब देखिए इसमें मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी, Qualification बता दी है, eligibility बता दी है सारी जो भी थी, एज लिमिट मैंने आपको क्लियर कर दिया है, थर्टी बिलो, तीस साल से कम वाले लोग फॉर्म भर देना, ठीक है।
गवर्नमेंट सर्वेंट को ये पाँच साल का आपको अपर एज में रिलैक्सेशन देंगे। हालांकि यहाँ पर आपको एस सी एस टी और इन सब में भी अपर एज का Benefit मिलेगा ही, क्योंकि ये यूनियन टेरिटरी ऑफ india में आ रहा है, ठीक है। अगर आप एस सी एस टी हो तो ये अपर एज में आप अपने पाँच साल जोड़ लेना, ओ बी सी हो तो आप इसमें तीन साल एक्स्ट्रा जोड़ लेना, लेकिन एन सी एल वाले, ठीक है भाई, इस तरीके से रहेगा। अब इसमें क्या है, एक सौ नंबर का एग्जाम कराएंगे, जो लोग भी पैंतीस प्लस मार्क्स लाते हैं उन लोगों को ये सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ये, ये हो सकता है एक ओरल इंटरव्यू करा लें, हालांकि इसमें लिखा नहीं है ये। उसके बाद आपसे डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा के आपको डायरेक्ट स्कूल के अंदर भेज देंगे, कहेंगे जाओ इन जॉबों को करो, ठीक है। Salary वही है जो आपको यहाँ बताया गया, बीस, पंद्रह से बीस हज़ार आपको मिलेंगे पर मंथ इन पोस्टों पर। इन जगहों पर आपको जाके jobs करनी होंगे इन schools के अंदर, ठीक है। Syllabus मैं आपको बाद में दूंगा, बाकी मैंने सारी जानकारी आपको इस notification की बता दी है। अभी आप पूछोगे कि all india फॉर्म भर सकते हो, भाई आप all india फॉर्म इस notification में भर सकते हो, पूरे india में कहीं से भी, ठीक है। चलिए अब मैं सेकंड notification पे आता हूँ। ये आप देखोगे ये भी सेम डेट में आया था notification. इसमें रिक्रूट कर रहे हैं आपका pgt को रिक्रूट कर रहे हैं, जो कि ग्रुप बी में पोस्ट आता है, लेकिन ये गैजेटेड नहीं है, मिनिस्ट्रियल नहीं है। ये लेवल आठ का Salary देंगे, यानी आपको forty seven thousand six hundred से लेकर ये आपको one lakh fifty one thousand तक का Salary देंगे। पे बैंड सेकंड है ये, ठीक है भाई। और प्लस ये आपको जो है ग्रेड पे, ये आपको पाँच हज़ार का ग्रेड पे देंगे, हालांकि इसमें टू हंड्रेड कम है, आप ये मान के चलो पाँच हज़ार रुपये और आपको अलग से ग्रेड पे में देंगे, ठीक है। ये प्री रिवाइज्ड है, रिवाइज्ड होने से पहले का डेटा है, अभी जो रिवाइज हुआ है इन्होंने उसको नहीं डाला यहाँ पे, हो सकता है उसमें चेंजेस हो, इसमें कुछ उसमें और ज़्यादा हो। PGT ये लोग 75 PGT इसको रिक्रूट करेंगे, ये PGT, पचहत्तर PGT इसको रिक्रूट करके schools में वैकेंसियाँ दे रहे हैं। हालांकि यार ये वैकेंसीज बहुत कम है यार, अगर देखें तो इतने बड़े एरिया में इतने लोगों को ही जॉब मिलती है सिर्फ। अब जो भी है यही है, आप देखो पचहत्तर लोगों को यहाँ से जॉब मिलेगी PGT में, ठीक है। Qualification ये रहेगा PGT में Apply करने का आपका ये रहेगा, आप पोस्ट ग्रेजुएट होने ज़रूरी है, ठीक है। मतलब आप मास्टर डिग्री पास होने ज़रूरी है किसी भी इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी से, all india में भी, दूसरे देशों से भी आप इसमें Apply कर सकते हो। अगर आप दूसरे देश से भी डिग्रियां करके आए हो, पचास परसेंट से ज़्यादा मार्क्स लाए हो, किसी भी फील्ड में आपका डिग्री हो सकता है पोस्ट ग्रेजुएट, ठीक है, उसका कोई इशू नहीं है। लेकिन बी एड पास आपका होना ज़रूरी है फ्रॉम एन सी टी द्वारा किसी भी इंस्टीट्यूट से, या फिर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया किसी भी फील्ड में रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में जिस पोस्ट पे आप Apply करोगे, एंड आपने B A, B A Ed करा हो, यानी बी ए यानी bachelor of arts in education में कर लिया है, बी एस सी एड कर लिया, इंटीग्रेटेड कोर्स होते हैं, लोग एक बार में कर लेते हैं, तो आपने ये भी करा है तो भी आप लोग फॉर्म भर सकते हो। सेकंड ये कह रहे हैं eligibility कंडीशन ये रहेगी फॉर मीडियम स्पेसिफिक टीचर, जो स्पेसिफिक मीडियम पे Apply कर रहे हैं उनके लिए, तो आपने उस फील्ड में पढ़ाई करी हो, मतलब आप किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट पे पढ़ाने के लिए फॉर्म भरोगे तो आपको उस सब्जेक्ट में Qualification तो होना ही चाहिए, ये तो आपको भी पता होना ही चाहिए, ठीक है।
इसमें भी सेम वही है, तीस से कम एज वाले लोग फॉर्म भरेंगे PGT में, हालांकि ये ज़्यादा रखना चाहिए था इनको PGT वालों के लिए, और वही है सारे पॉइंट वही है। सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट्स के रूल चलेंगे, इन्होंने बता दिया, देख लीजिए। Relaxation central government of India वाले दिए जाएंगे, मतलब क्या हो जाता है, यानी एस सी एस टी को पाँच साल, ओबीसी को तीन साल, वही सारी चीज़ें फॉलो होंगी, ठीक है। हालांकि मेंशन नहीं है, लेकिन लोगों को समझना होता है, अगर इस पॉइंट को देख के आपको ये चीज़ समझ जानी चाहिए, ठीक है। पीजीटीज कौन होते हैं भाई? PGT मोस्टली इलेवन ट्वेल्थ क्लास को पढ़ा रहे होते हैं schools में, कभी कभार वो लोग नाइन टेंथ को भी पढ़ा लेते हैं, ठीक है। हाँ, इससे नीचे नहीं जाते PGT, PGT इन्हीं क्लासों के तक वो जाते हैं, उनको इन्हीं क्लासों को पढ़ाना होता है। यहाँ पर आप देखोगे इसमें सबसे ज़्यादा इनको चाहिए TGT. TGT वो है जो नाइन टेंथ क्लास को पढ़ाएंगे, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स होते हैं ये। इनको ये पैंतालीस हज़ार से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार तक का Salary देंगे और चार हज़ार छः सौ रुपये प्लस अलग से देंगे। तो आप ये मान के चलो कि PGT को पर मंथ जो मिल रहे हैं वो फोर्टी एट प्लस फाइव, यानी कि ये आ, कम से कम पचपन हज़ार रुपये पर मंथ एक PGT अपने मान सकते हैं, और TGT पचास हज़ार प्लस पर मंथ हर महीने मान सकते हैं। तो सिर्फ Salary है, अब इसमें अदर अलाउंस और ये सब मिलते हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को तो वो अलग हो जाते हैं, ठीक है। एक सौ तीस वैकेंसीज इन्होंने दी है। अगर आपने ग्रेजुएशन करी है, ग्रेजुएट हो आप किसी भी यूनिवर्सिटी से, TGT में ग्रेजुएट चाहिए होता है सिर्फ fifty percent plus marks plus उसके किसी भी फील्ड में, दोस्तों किसी भी फील्ड में बोल रहा हूँ मैं, B C A, B com, B Ed, B A, B B A, कोई सा भी बैचलर प्लस वो एक बी एड डिग्री करा हुआ उसने एन सी टी ई द्वारा, तो वो Apply कर देगा। या फिर वो चार साल का बी ए बी एड करा हो, बी एस सी बी एड करा हो और किसी भी एन सी टी ई एजु इंस्टीट्यूट से या एजुकेशन संस्था से, तो वो लोग फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन और साथ में बोल रहे हैं आपने जिस फील्ड पर Apply कर रहे हो उस फील्ड का आपको थोड़ा ध्यान रखना है, उसकी Qualifications, ठीक है। एज इन्होंने इस पोस्ट के लिए भी सेम रखा है, TGT और PGT में एज सबका सेम है। मैं वैकेंसी आपको बताता चलूँ, और यहाँ पर अब breakup of subject wise, category wise, post of PGT में आपको बता दूँ इनको PGT किस किस चीज़ों के लिए चाहिए। इनको PGT चाहिए हिंदी इंग्लिश मीडियम में, आप देखोगे इनको इंग्लिश मीडियम में PGT चाहिए, उसके लिए इन्होंने वैकेंसी दी है। मतलब कि आपको यहाँ पर देखिए, आपको schools में जाना है PGT के तौर पर बायोलॉजी सब्जेक्ट को पढ़ाना है, इंग्लिश लैंग्वेज में, इंग्लिश में पढ़ाना होगा आपको, ठीक है। मीडियम मीन्स ये है। हाँ, तो आप देखिए अभी एक चीज़ याद रखिएगा, आपका Qualification जो भी रहे ना, डिग्री डिप्लोमा या जो भी है, वो आपका उसी मीडियम में Qualification हो जिस पोस्ट पर आप जिस मीडियम में पढ़ाने जाओगे, ठीक है भाई। सपोज आप PGT जा रहे हो, PGT ज्योग्राफी सब्जेक्ट को पढ़ाने जाओगे schools में, तो आपने इंग्लिश मीडियम से करा हुआ होगा तभी आप इस इंग्लिश मीडियम में पढ़ाओगे, ठीक है। ये चीज़ें वहाँ पर दी गई थी ऊपर पॉइंट में। एक बार आपको बता दूं PGT का वैकेंसी कुछ इस तरीके से है। टोटल इनको PGT इंग्लिश मीडियम के अंदर यहाँ पर चाहिए थर्टी नाइन लोग चाहिए, ठीक है। थर्टी नाइन इनको टोटल चाहिए। उस थर्टी नाइन में से आप अगर देखोगे इस इनको यूआर कैटेगरी से 11 चाहिए, एससी से 7 चाहिए, अनुसूचित जनजाति से 3 चाहिए, ओबीसी से इनको 13 लोग चाहिए। तो इस तरीके से अलग अलग वर्ग से लोगों को लेंगे। उनमें भी इन्होंने बताया है, सपोज अगर आप लोग यूआर हो तो आप लोगों को 11 लोगों को लिया जाएगा PGT इंग्लिश मीडियम में, लेकिन उन 11 में से आप देखोगे 3 लोग बायोलॉजी पढ़ाएंगे यूआर कैटेगरी से, केमिस्ट्री 2 लोग पढ़ाएंगे और इकोनॉमिक्स एक कैंडिडेट को लेंगे सिर्फ ये, और ज्योग्राफी में भी एक को लेंगे। तो इस तरीके से इन्होंने बताया है। सेम गुजराती मीडियम, मतलब आपको schools में जाना है, यही सेम सब्जेक्ट्स को पढ़ाना है, लेकिन गुजराती भाषा में पढ़ाना है, गुजराती मीडियम में। तो ऐसे में लोग 15 लिए जाएंगे और यूआर से 4 लेंगे, अनुसूचित जाति से 3 लेंगे। अब वो 4 जो यूआर से ले रहे हैं उसमें से एक कैंडिडेट इनको केमिस्ट्री पढ़ाने के लिए चाहिए, गुजराती में पढ़ाएगा वो केमिस्ट्री, ठीक है। सेम वो जो भी कैंडिडेट होगा, और इकोनॉमिक्स जो भी कैंडिडेट पढ़ाने जाएगा वो गुजराती मीडियम में पढ़ाने वाला है। ये चीज़ें हैं। सेम आप हिंदी में भी देख सकते हो और मराठी में भी देख सकते हो। अब आप कहोगे यहाँ पर मराठी कैसे आ गया, मैं जैसे कि आपने देखा क्वेश्चन पेपर लैंग्वेज गुजराती और इंग्लिश में है, मराठी इसलिए आ गया क्योंकि ये जगह जो है वो महाराष्ट्र और गुजरात के वहीं पर है, ठीक है। इस वजह से इन दोनों राज्य के वहाँ, इसी वजह से इन लैंग्वेजों में भी ये आपको रिक्रूट कर रहे हैं। लैंग्वेज सब्जेक्ट्स मीन्स ये हो जाता है कि जैसे कि आपको इंग्लिश पढ़ाना हुआ, ठीक है, इंग्लिश एक लैंग्वेज सब्जेक्ट हो जाता है, हिंदी एक लैंग्वेज सब्जेक्ट है, तो इनके लिए इन्होंने बताया है लैंग्वेज सब्जेक्ट्स, ठीक है भाई। चलिए थोड़ा आगे बढ़ लेते हैं अब इसके अंदर। अब मैं आपको TGTs की वैकेंसी बता दूं। अगर आप TGT के पोस्ट पर पढ़ाने जाओगे, अगर आप इंग्लिश पढ़ाओगे तो आपका वैकेंसी इंग्लिश मीडियम में तो नहीं है। आप इंग्लिश पढ़ाओगे, मैथ वो मैथमेटिक्स पढ़ाओगे तो तीन तीस लोग इनको चाहिए मैथ्स पढ़ाने के लिए इंग्लिश के अंदर। साइंस पढ़ाने के लिए 25 लोग चाहिए इंग्लिश मीडियम में। सोशल साइंस के 29 लोग चाहिए, तो 84 इस तरीके से इंग्लिश मीडियम में लोगों को TGT पर रिक्रूट कर रहे हैं। सेम गुजराती, हिंदी और बाकी आप लोग इस तरीके से यहाँ से वैकेंसी देख सकते हो। Apply करने का प्रोसेस इसमें भी सेम रहेगा, लेकिन डेट्स का थोड़ा फ़र्क रहेगा। डेट इसमें आपका आज से फॉर्म चालू है TGT और PGT वालों के लिए, और first of January, first of February में ये क्लोज होगा, ठीक है। ये इसमें भी ये आपका एक रिटर्न एग्जाम लेंगे ऑनलाइन, यानी कंप्यूटर पर, वही इंग्लिश और जो गुजराती भाषा में देकर आपके एग्ज़ाम को ये करवाएंगे, ठीक है। 100 मार्क्स का रहेगा, नेगेटिव मार्किंग सेम रहेगी, 33% मार्क्स आप सभी को इसमें स्कोर करने होंगे आपको पास करने के लिए, और इसी के बेस पर ही आपका सिलेक्शन कर लेंगे। हो सकता है इंटरव्यू ना हो, ये डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरीफाई करके आपको जॉब दे दे, ठीक है।
Syllabus मैं आपको इसका प्रोवाइड करा दूंगा, अभी यहाँ पर आया नहीं है, और या तो आप प्रीवियस ईयर का थोड़ा देख लो Syllabus क्या था, उसी के हिसाब से इस साल का जो नया डेटा होगा उसके हिसाब से आप प्रिपरेशन कर सकते हो। दो सौ रुपये Fees रहेगा Apply करने का। एस सी एस टी वाले भाई बहनों से Fees नहीं लेंगे ये, एंड एक्स सर्विस मैन वालों से सौ रुपये लेंगे, ठीक है। एक्स सर्विस मैन मतलब वो लोग जो नेवी आर्मी एयरफोर्स में काम कर चुके हैं और अब वो यहाँ जाके अगर जॉब करेंगे तो उनको इतना Fees देना है फॉर्म का। बाकी एक बार ये पॉइंट आप लोग एक बार पढ़ लो, ठीक है भाई। तो ये दोनों का notification हो चुका है, TGT PGT वाला भी हो गया और PRT वाला भी हो गया, यानी एक से बारह क्लास को टोटल पढ़ाने के लिए इनको तीन सौ सत्रह लोग रिक्रूट करने। अब ऐसा नहीं कि एक आध स्कूल है, जितने मर्जी स्कूल हो सकते हैं इनके उस जगह पर, उसके अंदर ये रिक्रूट करके वैकेंसी दे रहे हैं लोगों को, ठीक है। all india लोग फॉर्म भर सकते हैं भाई, ये चीज़ मैंने पहले ही आपको क्लियर कर दी है। Notification हो गए, अब हम आगे चलते हैं इसमें Apply करने के लिए। आप एक बार ये देखो, ये कह रहे हैं, ये आप देखो कि PRT वालों के लिए Apply करने का लिंक है। इस पे सिलेक्ट पोस्ट, आपको यहाँ पर पोस्ट सिलेक्ट करनी होगी पहले कि आप किस पे Apply कर रहे हो, ठीक है। ये Apply लिंक है और ये लिंक मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है। जैसे आपको अपर प्राइमरी चाहिए, प्राइमरी चाहिए, पहले आप वो बताओगे, फिर एजुकेशनल Qualification के बारे में कुछ पॉइंट है, और इस तरीके से आपको फॉर्म भरना है। सबको सारा कुछ समझ आ गया होगा। आप इस जानकारी को शेयर कर दो पूरे दुनिया में, जहाँ तक आप कर सकते हो शेयर, आपस में एक एक लोगों तक, India में खासकर शेयर करो एक एक लोगों तक। और कोई डाउट लगा हो कमेंट में बताओ, मैं आपसे मिलता हूँ जल्द ही, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।